हेलो एवरीवन, इंडिया के नेशनल पार्क्स के दूसरे सीरीज में आप लोगों का स्वागत है। आज हम लोग Jharkhand, Bihar, UP, Uttarakhand, Himachal Pradesh, Jammu and Kashmir, Punjab, Haryana और Rajasthan और इसके साथ ही Madhya Pradesh, इतने के ये छत्तीसगढ़ और उड़ीसा नहीं है, ठीक है। आज हम लोग ये Jharkhand से लेके इस Madhya Pradesh जितने भी स्टेट्स हैं सभी के नेशनल पार्क्स को हम लोग देखेंगे। मैं एक बार मैप में दिखा रहा हूँ कि किन किन स्टेट्स को हम लोग इस वीडियो में देखेंगे। देखिए, ये आप लोग को Jharkhand दिख रहा है, Bihar, यूपी मीन्स Uttarpradesh, ये Uttarakhand, ये Himachal Pradesh, ये Jammu Kashmir, ये मीन्स Jammu Kashmir और लद्दाख का दोनों का रीजन को हम लोग मर्ज करके देखेंगे। यहाँ Punjab, इधर Haryana देख लीजिए, ठीक है, और इधर Rajasthan, Madhya Pradesh, इतना देखेंगे हम लोग। और इसके बाद के लेक्चर्स में ये जो बाकी है बचे हुए हैं इतने इधर, उन सभी को हम लोग एक एक करके देखेंगे, ठीक है। ये Madhya Pradesh हम लोग इसी लेक्चर्स में देखेंगे। तो इससे पहले के लेक्चर्स में हम लोगों ने ये पूरे ईस्ट इंडिया, ये सिक्किम से लेके, लोग देखिए मैं दिखा रहा हूँ, सिक्किम से लेके इधर जितने भी है और साथ ही साथ वेस्ट बंगाल को भी हम लोगों ने कवर किया था। और इस वीडियो में हम लोग ये ऊपर के जितने भी पोर्शन है, मैं रेड से दिखा रहा हूँ आप लोगों को, ये ऊपर के जितने भी पोर्शन है, ठीक है, ये Madhya Pradesh को भी ले लीजिए आप लोग और Jharkhand, ये, ये पूरे पोर्शंस के जितने भी नेशनल पार्क्स हैं इन सभी को हम लोग देखेंगे। तो हम लोग शुरू करते हैं Jharkhand के साथ, ठीक है। देखिए Jharkhand में एक नेशनल पार्क है, वो है बेतला नेशनल पार्क। मैं आप लोगों को यहाँ दिखा रहा हूँ, देखिए, ठीक है। Only one national park Jharkhand में आता है, वो है बेतला नेशनल पार्क। आप लोगों को यहाँ पे एक हजारीबाग नेशनल पार्क भी दिख रहा है, बट इसको आजकल काउंटिंग नहीं किया जाता है, लेकिन यदि एग्जाम के ऑप्शंस में आए आप लोग को, तो आप लोग एक हजारीबाग नेशनल पार्क इसको भी काउंट कर लीजिएगा, ठीक है। अदरवाइज एक ही नेशनल पार्क है आज के समय में, वो है बेतला नेशनल पार्क। इससे एसोसिएटेड रिवर आप लोग एक याद कर लीजिए, नॉर्थ।
कोयल रिवर। ओके, तो Jharkhand में एक national park Betla national park और उससे एसोसिएटेड जो रिवर है वो है नॉर्थ कोयल रिवर। ये जो बेतला नेशनल पार्क है ये छोटा नागपुर जो प्लेटू है उसके नियर स्थित है। और डिस्ट्रिक्ट आप लोग अगर पूछिएगा तो वो है पलामू डिस्ट्रिक्ट। ओके, इसके साथ ही साथ कौन से स्पेसीज पाए जाते हैं तो आप लोग दो इंपॉर्टेंट स्पेसीज याद रख लीजिए। फर्स्ट है एलिफेंट, हाथी, ठीक है, दूसरा है ओके हायना और एलिफेंट, इन दोनों को आप लोग याद कर लीजिए। तो Jharkhand में एक ही नेशनल पार्क है, Betla national park, north Koel, Chota Nagpur, Palamu district, elephant, hyena. आप लोग देखिए मैं यहाँ दिखा रहा हूँ, ये आप लोगों को दिखा हयाना, इसका आप लोग देखिए ये जो है पाया जाता है, ठीक है, अलग अलग इसके स्पीसीज है, वो आप लोग देख लीजिए। सेकंड हम लोग आते हैं Bihar में। Bihar में भी ओनली वन नेशनल पार्क और वो है वाल्मीकि नेशनल पार्क। देखिए यहाँ वाल्मीकि दिख रहा है टाइगर रिजर्व, यही हमारा वाल्मीकि नेशनल पार्क भी है, ठीक है। यदि पूछा जाए ये टाइगर रिजर्व है तो यस ऑफकोर्स है, तभी यहाँ टाइगर रिजर्व लिखा हुआ है। लेकिन जितने टाइगर रिजर्व हैं उनको हम अलग वीडियो में कवर करेंगे। जिस तरह से हमने जो ईस्टर्न पोर्शन, जो नॉर्थ ईस्ट पोर्शन है, उसके सबसे पहले नेशनल पार्क्स को देखा था, फिर हमने उनके जितने भी टाइगर रिजर्व हैं उनको देखा था। उसी तरह सेम प्रोसेस हम लोग इसका भी करेंगे। तो वाल्मीकि नेशनल पार्क आप लोगों ने देखा। अब आप लोग वाल्मीकि नेशनल पार्क से जो इम्पोर्टेंट स्पीसीज हैं उनको देख लीजिए। पहला आप लोग याद रखिए कि दो रिवर, एक तो गंडक और दूसरे वो है बूढ़ी गंडक। ये दोनों रिवर को आप लोग गंगा रिवर सिस्टम में पढ़े होंगे। ये गंगा रिवर सिस्टम की ट्रिब्यूटरीज है गंडक और बूढ़ी गंडक, ठीक है। तो यही जो है गंडक और बूढ़ी गंडक इस वाल्मीकि टाइगर रिजर्व या वाल्मीकि नेशनल पार्क से एसोसिएटेड है। कौन से स्पेसीज पाई जाती है तो देखिए बंगाल टाइगर आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। और इसका आप लोग आईयूसीएन का कैटेगरी देख लीजिए, ये कहाँ पे है, इंडेंजर्ड में है। इससे पहले हमने बंगाल टाइगर कहाँ पढ़ा था, एक तो सुंदरबन नेशनल पार्क पढ़ा था ना, ये कहाँ पे आती है? वेस्ट बंगाल में पढ़ा था हम लोग। इसके अलावा हम लोग Rajasthan में भी कुछ पार्क्स है, नेशनल पार्क, जैसे रणथंभौर और सरिस्का, इसी लेक्चर्स में हम लोग देखेंगे, वहाँ पे भी बंगाल टाइगर्स पाया जाता है। इसके अलावा आप देखिए इंडियन राइनोसोर्स, ये भी जो है वाल्मीकि नेशनल पार्क में पाया जाता है। इसका आप लोग कंजर्वेशन स्टेटस देखिए क्या है, वल्नरेबल, ठीक है। तो एसोसिएटेड रिवर आप लोग अगर एसोसिएटेड रिवर अगर आप लोगों को वाल्मीकि नेशनल पार्क से पूछा जाए तो एक तो गंडक रिवर, दूसरा बूढ़ी Gandak river and Bengal tiger, ठीक है, और साथ ही साथ राइनासोर्स, ठीक है। इसका लोकेशन आप लोग देख लीजिए, ये देखिए लगभग नेपाल के एकदम पोर्शन में है। तो ये इधर अगर आप ऊपर थोड़ा चल जाइएगा तो आप लोग नेपाल आ जाइएगा, ठीक है। अब हम लोग हट जा रहे हैं, एक रिवर आप लोग, दो रिवर और आप लोग इससे एसोसिएट कर सकते हैं। ये जो गंडक रिवर है ना, इस गंडक रिवर की दो ट्रिब्यूटरीज है। एक तो आप रिवर पंडाई लिख लीजिए, रिवर पंडाई, एक्चुअली ये रिवर पंडाई जो है ये इसके सामने से ये आपको पाई जाएगी, ठीक है। और एक रिवर है वो है हरसा एन नासर, ओके, ये आप लोग इसको देख लीजिए। अब हम लोग आते हैं Uttarpradesh में। Uttarpradesh में भी ओनली वन नेशनल पार्क है। ये देखिए दुधवा नेशनल पार्क, ये लगभग जो है ये भी आपका नेपाल के जो रीजन है उसी से थोड़ा सा नीचे में अगर देखिएगा तो आपको दुधवा नेशनल पार्क दिखेगा, ठीक है। देखिए दुधवा नेशनल पार्क और इधर Uttarakhand आ गया। चलिए ठीक है, तो इससे अगर आप एसोसिएटेड स्पीसीज पूछिएगा तो जो नॉर्मल स्पीसीज है वही मिलता है, जैसे टाइगर्स हो गए, ठीक है, टाइगर्स हो गए, या तो लियोपार्ड्स जो है, लियोपार्ड्स है, या आप स्वैम्प डियर जो बारहसिंगा है, स्वैम्प डियर, राइनासोर्स, एलिफेंट्स, ये सब नॉर्मल पाए जाते हैं। तो ये सब नहीं पूछे जाएंगे जनरली एग्जाम्स में। क्यों? क्योंकि जो थोड़ा ये जो कंजर्वेशन स्टेटस देख रहे हैं ना, इसमें जो इम्पोर्टेंट है, जो थोड़ा इधर आप मान के चलिए भरने V U C R E N, ठीक है, या एन टी बी भी अगर है तो जो इम्पोर्टेंट उस जगह के है वही पूछे जाते हैं। तो तीन स्टेट हमने देखा, एक तो Jharkhand देखा, एक Bihar देखा और साथ साथ यूपी देखा, और तीनों में वन वन वन, ठीक है। तो आप लोग इस चीज़ को दिमाग में रखिए, ज़्यादा यहाँ पे नहीं है। लेकिन अब इम्पोर्टेंट हम लोग आ रहे हैं वो है हमारा Uttarakhand. Uttarakhand में आप लोग दो तीन मैं आप लोगों को लोकेशन दिखा रहा हूँ। क्या आप लोगों को यहाँ गंगोत्री नेशनल पार्क। देखा, इसको आप लोग लोकेट करते जाइए, जो जो मैं आप लोगों को लोकेट करवा रहा हूँ। एक देखिए गोविंद पशु विहार, यहाँ थर्ड देखिए नंदा देवी, फोर्थ देखिए valley of flower national park, एक यहाँ देखिए राजाजी नेशनल पार्क, देखा, एक यहाँ देखिए जिम कार्बेट नेशनल पार्क। इसका तो नाम आप लोगों ने कम से कम सुना ही होगा, ठीक है। ये पाँच हो गए, एक दो तीन चार पाँच छः six, total six national park Uttarakhand से। क्या क्या? एक तो गोविंद पशु विहार नेशनल पार्क, गोविंद पशु विहार नेशनल पार्क, एक तो गंगोत्री, गंगोत्री को याद रखने में कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि आप लोगों को पता है कि गोमुख से गंगोत्री और वहाँ से भागीरथी रिवर निकलती है। नंदा देवी आप लोग पिक्स भी पढ़े, प, मैंने आप लोगों को पढ़ाया था हिमालयन सिस्टम में, तो ये दोनों तो आप लोगों को आराम से याद हो जाएगा। एक जिम कार्बेट, इसको बचपन से आप लोगों ने पढ़ा होगा, तो ये तीन चीज़ में तो कोई दिक्कत नहीं है। एक राजाजी नेशनल पार्क, एक फ्लावर नेशनल पार्क, एक गोविंद पशु विहार नेशनल पार्क, इन तीन चीज़ों को आप लोग दिमाग में रखिए, ठीक है। अदरवाइज इसमें कुछ ज़्यादा नहीं है। मैं आप लोगों को कुछ स्पेसीज दिखा रहा हूँ और कहाँ कहाँ कौन मिलती है मैं उन सभी को आप लोगों को बताना। देखिए ये क्या है, क्रिस्टेड सरपेंट ईगल, ईगल चील जिसको हम लोग कहते हैं, या ऐसे होगा क्या होगा आप लोग देख लीजिए, ये इसी तरह आएगा, ठीक है। चील ईगल का एक आपका स्पेसीज है, इसको देखिए आप लोग, ठीक है। बर्ड है, बर्ड जनरली जो बर्ड्स है ना उसको आप लोग ध्यान रखेंगे, बर्ड्स में जो स्पेसीज है वो जनरली पूछे जाते हैं। तो अगर क्रिस्टेड सरपेंट ईगल पूछा जाए तो वो सबसे पहले आप लोग याद रखिए कि इसका जो रिलेशन है वो कहाँ से है, इसका रिलेशन Uttarakhand से, ठीक है। इस चीज़ को आप लोग याद कर लिए। अब मैं आप लोगों को दूसरा स्पीसीज दिखा रहा हूँ, इसका कंजर्वेशन स्टेटस देख लीजिए, अगर आप लोग देखिएगा तो लिस्ट एलसी लिस्ट कंसर्न में आ रहा है ये, ठीक है। ये पाया कहाँ जाता है, तो जिम कार्बेट नेशनल पार्क, ठीक है, जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क्स में ईगल पाया जाता है। इसके अलावा और एक स्पीसीज है, मैं दिखा रहा हूँ, देखिए मैंने उसका फ़ोटो लिया है कि नहीं मैं देख ले रहा हूँ, थोड़ा सा समय दीजिए। यस, ये।
ब्लूसुम हेडेड पैरेकेट, एक तरह से तोता जो हम लोग बोलते हैं, पिको तोता, ठीक है, उसी का स्पेसीज है। और इसका आप लोग कंजर्वेशन स्टेटस देखिए, एंटी क्या है, मीन्स नियर थ्रेटेंड है। तो ये दो स्पेसीज आप लोग जनरली याद रखिए। और एक इससे इम्पोर्टेंट है वो आप लोग बंगाल टाइगर भी आप लोग याद रख सकते हैं, क्योंकि प्रोजेक्ट जो है बंगाल टाइगर के तहत, प्रोजेक्ट बंगाल टाइगर के तहत बंगाल टाइगर भी है। इसके अलावा ये दो आप लोग स्पेसीज, एक तो मैं दिखा रहा हूँ एगल का जो स्पेसीज है crested serpent eagle, and second one is blossom blues blossom headed parakeet. इन दोनों को याद रखिए। वो छः नेशनल पार्क, तीन तो आप लोगों को याद रहेगा, Gangotri, Nanda Devi, Jim Corbett, Govind Pashu Vihar, Rajaji and valley of flower national park. ठीक है, अब देखिए यहाँ पे एलिफेंट, ये जो एलिफेंट है मैं यहाँ दिखा रहा हूँ, ठीक है, एलिफेंट आप लोगों को दिख रहा है यहाँ, ये है एशियन एलिफेंट, ठीक है, ये क्या है, एशियन एलिफेंट। और ये एशियन एलिफेंट जो है मैंने आप लोगों को बताया अभी राजाजी नेशनल पार्क, ठीक है, एक राजाजी, एक वैली पता है ना, और एक गो-, गोविंद पशु विहार, ये तीन आप लोगों को याद करने, और तीन तो आप लोगों को याद होगा ही। तो ये यहाँ पे मिलता है, इसमें कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। एक आपने जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क पे देख लिया, इसके सामने से जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क से एक रिवर निकलती है, आप लोगों ने नाम सुना होगा, राम गंगा, याद है कुछ? इस, इस राम गंगा रिवर को हमने गंगा रिवर सिस्टम में पढ़ा था, गंगा रिवर सिस्टम में हमने इसको पढ़ा था कि गंगा रिवर की ये ट्रिब्यूटरीज है, राम गंगा, ठीक है, घाघरा पढ़ा था ना हमने, गोमती, घाघरा, गंडक, बूढ़ी गंडक, कोसी, महानंदा, याद आया? इधर से यमुना, सोन, पुनपुन। चलिए आगे हम लोग देख रहे हैं, ठीक है। एक तो वैली ऑफ फ्लावर है, वहाँ पे देखिए ये सांभर, ठीक है, हिरण की प्रजाति है, ये पाया जाता है। मैं दिखा रहा हूँ आप लोग कंजर्वेशन स्टेटस देखिए, VU vulnerable, Asian black bear, इस चीज़ को आप लोग याद रखिए, ठीक है। ये कहाँ मिलता है? वल्नरेबल में, ठीक है, और कहाँ? तो वैली ऑफ फ्लावर में, वैली ऑफ फ्लावर, ये भालू जो है वो फ्लावर खाने गया था, तो वैली ऑफ फ्लावर याद हुआ। तो कितने हमने देखा? एक तो हमने देखा राजा जी, दूसरा हमने देखा गोविंद पशु विहार, तीसरा हमने देखा राजा जी देख लिया, गोविंद पशु विहार देख लिया, वैली ऑफ फ्लावर हमने देखा, ठीक है। उसके अलावा तीन इजी जो है, चौथा नंबर हम ले रहे हैं Gangotri, fifth Jim Corbett and six one is Nanda Devi. तो जो भी इससे इम्पोर्टेंट्स थे मैंने लगभग आप लोगों को बता दिया। इस वैली ऑफ फ्लावर्स में एक और एक याद रख लीजिए, एल्पाइन फ्लावर पाया जाता है, एल्पाइन फ्लावर्स, ठीक है। इसके अलावा इसमें कुछ नहीं है। स्पेसीज भी आपने देख लिया, ये दो स्पेसीज जो आप लोग जनरली याद कर लीजिए, एक ईगल का, एक ब्रेकेट का, ये दोनों जिम कॉर्बेट में मिलता है, ठीक है। एक जो मैंने बताया अभी बियर्डेड वल्चर दिखा रहा हूँ मैं, ठीक है, मैंने शायद बताया था आप लोग को, हम्म, एक सेकेंड देख रहा हूँ, इसका स्क्रीनशॉट मैंने यहाँ लेके रखा हुआ है कि नहीं। अच्छा, ये अभी आया नहीं है, ठीक है। ये बियर्डेड वल्चर, ठीक है, ये जो है गोविंद पशु विहार, गोविंद पशु विहार नेशनल पार्क में आप लोगों को मिलेगा, ठीक है। इसका अगर देखिएगा तो एंटी देख लीजिए, नियर थ्रेटेंड है, ये भी एक बर्ड है, इसीलिए ये ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाता है, ठीक है। तो इतना हमने देख लिया Uttarpradesh को, सॉरी Uttarakhand को। अब हम आते हैं Himachal Pradesh पे। तो अभी तक हमने क्या-क्या देख लिया, हमने Jharkhand देखा, हमने Bihar देखा, हमने यूपी देखा, इन तीनों के एक एक नेशनल पार्क्स देखे, टोटल थ्री हो गए, और साथ ही साथ Uttarakhand के टोटल सिक्स नेशनल पार्क। तो सिक्स प्लस थ्री टोटल हम लोग अभी तक नाइन नेशनल पार्क्स हम लोग देख चुके हैं। अब हम आते हैं Himachal Pradesh पे। Himachal Pradesh में आप सबसे पहले इसको देखिए, इंदर किला नेशनल पार्क दिख गया। दूसरा देखिए खीर गंगा नेशनल पार्क, तीसरा पिन वैली नेशनल पार्क, ठीक है, and fourth one great Himalayan दिख गया आप लोग को। और एक मैं दिखाना चाह रहा हूँ, अगर इसमें दिख रहा है तो यहाँ देखिए सबसे नीचे सिम्बालबाड़ा नेशनल पार्क, ठीक है। तो टोटल फाइव नेशनल पार्क जो है वो आप लोग Himachal Pradesh से करके रखिए, समझ गए। पहला इंदर किला, दूसरा खीर गंगा, तीसरा Pin valley, great Himalayan national park and last one is Simbalbara national, total five national park, ठीक है। फिर से मैं आप लोगों को रिपीट करवा रहा हूँ, इंदर किला, खीर गंगा, ठीक है, गंगा जो है खीर से ये हो गई, इस तरह से याद रखिए। पिन वैली, ठीक है, वैली में जाके मैंने पिन फेंक दिया। ग्रेटर हिमालय तो ठीक है, सिम्बालबाड़ा, ठीक है, ये सीम है, सीम को किससे निकालेंगे, पिन से निकालेंगे। कौन निकालेगा, इंदर निकालेगा।
कुछ भी आप लोग कीजिए लेकिन याद रखिए इसको। Generally five national parks Himachal Pradesh के, Indre Kila, Kheerganga, greater Himalayan national park, Pin valley national park and Simbalbara national park. Important species की बात करें तो पहला देखिए साइबेरियन इबेक्स बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको आप लोग याद रख लीजिए, कुछ याद कीजिए या मत कीजिए। ये आता है पिन वैली नेशनल पार्क में। ओके, फर्स्ट थिंग, इससे इंपॉर्टेंट रीजन्स एक याद कर लीजिए, लाहौल एंड स्पीति रीजन्स, ठीक है। ये जो है Himachal Pradesh में आता है। यदि आपने मेरा, मैंने किसमें बताया था इसको बताइए, लाहौल स्पीति रीजन मैंने पासेस में बताया था, ठीक है, लोग देख लीजिएगा। रिवर, तो इसके नाम से ही आपको पता चलेगा, पिन रिवर। पिन रिवर अगर पूछा जाए किससे एसोसिएटेड है तो पिन वैली नेशनल पार्क से, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आते हैं हम लोग। ये जो हम लोग को हिमालयन ब्राउन बियर है, देखिए इसका स्टेटस देखिए सी आर है, इसलिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि लगभग ये एक्सटिंक्ट के कगार में आ गया है, क्रिटिकली इंडेंजर्ड में है। अगर कुछ और अमाउंट अगर घट जाए तो इधर आ जाएगा, इसीलिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है हिमालयन ब्राउन बियर। ये कहाँ मिलेगा? ग्रेटर हिमालयन नेशनल पार्क में, ठीक है। इसके अलावा देखिए एक तो हिमालयन तहर, ये मिल जाएगा आपका ग्रेटर हिमालय में, नियर थ्रेटेड आएगा, और साइबेरियन इबेक्स, ठीक है, ये भी जो है लिस्ट कंसर्न है, ये मिलेगा। मतलब साइबेरियन इबेक्स अगर पूछा जाए कहाँ कहाँ मिलता है तो Himachal Pradesh के ही दो प्लेस, एक तो पिन वैली नेशनल पार्क और दूसरा ग्रेटर हिमालय नेशनल पार्क, इन दोनों में मिलेगा। तो दो चीज़ तो आपको याद हो गया होगा, पहला पिन वैली नेशनल पार्क, दूसरा ग्रेटर हिमालय नेशनल पार्क। क्या क्या मिलते हैं वो भी आप लोग याद कर सकते हैं। पिन रिवर से एसोसिएटेड है। इस जो ग्रेटर हिमालय नेशनल पार्क है तीर्थन रिवर, ठीक है, के किनारे है, तो इससे एसोसिएटेड रिवर आप लोग याद कर लीजिए, ठीक है, तीर्थन रिवर और एक पिन रिवर जो पिन वैली से है, और ये जो ग्रेटर हिमालय नेशनल पार्क है उससे तीर्थन रिवर है, ठीक है। मैं आगे आ रहा हूँ। एक तो आप सिम्बाल बाड़ा देख लीजिए। सिम्बाल बाड़ा जो है मैंने बताया, सिम्बाल देखिए लोकेशन आप लोग देखिए, दिखा रहा हूँ, यहाँ देखा हमने पिन वैली देखा, हमने ग्रेटर हिमालय देखा। इस सिम्बाल बाड़ा में आप देखिएगा तो सांबर जो नॉर्मल स्पीसीज पाया जाता है, इसीलिए मैंने इसका पिक्चर्स नहीं डाला है, क्योंकि हिरण मैंने आपको पहले भी दिखाया था सांबर, तो वो मिलता है। स्टेग जिसको हम लोग बोल रहे हैं, सांबर बोलिए स्टेग बोलिए एक ही चीज़ हुआ लगभग, ये सभी चीज़ें इसमें मिलती है। एक इंपॉर्टेंट इससे याद रख लीजिए, साल फॉरेस्ट यहाँ पाया जाता है।
और बाकी तो कुछ नहीं है, Himachal Pradesh और Haryana का बॉर्डर में देख लीजिए आप, इसके नीचे Haryana आ जाएगा, ठीक है, तो लगभग बॉर्डर में है ये, इस चीज़ को भी आप लोग देख लीजिए। और इसके अलावा इंदर किला और खीरगंगा कुछ खास इसमें एंट्रीज नहीं है, ये तो मैं आप लोगों को बता देता। तो टोटल पाँच आपने देख लिया आप लोग, Indar Kila, Kheerganga, Pin valley, greater Himalaya and Simbalbara. Okay, कोई दिक्कत है आप लोगों को? अब हम लोग आगे आ रहे हैं। अब, अब हम लोग Jammu & Kashmir में आ रहे हैं और Jammu & Kashmir में तो भले बाद में देखिए, एक कश्मीरी स्टेग, ये कभी मत भूलिए। कश्मीरी स्टेग कहाँ पाया जाता है? तो Jammu & Kashmir के नेशनल पार्क में पाया जाता है। और किस नेशनल पार्क में पाया जाएगा वो मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। तो पहले आप लोग यहाँ देखिए, ठीक है, first national park Hemis national park, क्या दिखा? ये हेमिस नेशनल पार्क इंडिया का लार्जेस्ट नेशनल पार्क है, लार्जेस्ट, तो इसको आप याद कर लीजिए। अगर पूछा जाए इंडिया का लार्जेस्ट नेशनल पार्क क्या है तो हेमिस नेशनल पार्क। सेकंड देखिए किश्तवाड़ नेशनल पार्क दिखा। थर्ड देखिए दाचीगाम नेशनल पार्क, ठीक गया। एंड फोर्थ देखिए, शायद नहीं दिखेगा, एक आता है, अब तीन ही याद रखिए, का, क्योंकि देखिए काजीनाग जो है ये चौथा एक है, लेकिन ये प्रपोज्ड है, ठीक है, ये अभी तक बना नहीं है। तो अभी आप लोग तीन याद रखिए, और गलती से अगर काचीनाग पूछ दिया जाए तो आप लोग कंफ्यूज नहीं कीजिएगा, ये Jammu & Kashmir में भी आ, में ही आता है, लेकिन अभी तक बना नहीं है ये। तो आपको जनरली यही तीन पूछा जाएगा। एक तो हेमिस नेशनल पार्क, इसे एसोसिएटेड याद रख लीजिए, रख लीजिए कि इंडिया का सबसे बड़ा नेशनल, लार्जेस्ट नेशनल पार्क है, ठीक है, एरिया वाइज। इसके अलावा किश्तवाड़ नेशनल पार्क और दाचीगाम नेशनल पार्क। इस दाचीगाम नेशनल पार्क को सलीम अली नेशनल पार्क भी, चौथा भी याद रख लीजिए, इसके सामने जो है सलीम अली नेशनल पार्क पाया जाता है। सल-, सलीम अली जो है वो कौन थे, इसका जवाब आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए। एक वैज्ञानिक थे, ठीक है, बर्ड्स के रिलेटेड, ठीक है, इसके बारे में कुछ आप लोग सर्च कीजिए और कमेंट बॉक्स में बताइए, ठीक है। तो आप लोग इतना तो याद कर लीजिए, चार national park, Salim Ali national park तो सिटी फॉरेस्ट नेशनल पार्क भी कहते हैं, Dachigam national park, Kishtwar national park और हेमिस नेशनल पार्क। अब देखिए कश्मीरी स्टेट की बात करते हैं। ये दाचीगाम जो नेशनल पार्क हमने पढ़ा, उस दाचीगाम नेशनल पार्क में ये कश्मीरी स्टेग पाया जाता है। और मैंने क्यों इंपॉर्टेंट बताया ये चीज़ आपको यहाँ से पता चल जाएगा। कंजर्वेशन स्टेटस देखिए, क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, है कि, इसीलिए इंपॉर्टेंट। इसके अलावा जैसे दाचीगाम में लियोपार्ड पाया जाता है, देखिए फोटो कितना प्यारा लग रहा है, ठीक है, वल्नरेबल है, है कि नहीं। एंड हिमालयन मोनाल बर्ड है, ये पाया जाता है, ठीक है। इसका स्टेटस देखिए लिस्ट कंसर्न है। तो ये तीन चीज़ हमने देख लिया। अगर मर सर लेक, ये एसोसिएटेड है इस दाचीगाम नेशनल पार्क से, दाचीगाम नेशनल पार्क से। कोई दिक्कत इसमें? कोई दिक्कत नहीं। अब देखिए हमने सेकंड पढ़ा हेमिस नेशनल पार्क हमने पढ़ा, ठीक है। हेमिस नेशनल पार्क इंडिया का लार्जेस्ट नेशनल पार्क है और वहाँ पे ये स्नो लियोपार्ड पाया जाता है। ये सबसे ऊंचाई पे स्थित नेशनल पार्क है, हाई एल्टीट्यूड पे। अगर पूछा जाए हाई एल्टीट्यूड में कौन सा नेशनल पार्क है, एल्टीट्यूड, ठीक है, तो उसका आंसर क्या हो जाएगा बताइए? हेमिस नेशनल पार्क, मतलब लार्जेस्ट भी है और हाई एल्टीट्यूड में भी है, ठीक है। कहाँ मिलता है ये? तो इंडस रिवर के पास किनारे में। इंडस रिवर किनारे क्यों? तो इंडस रिवर सिस्टम में आप लोग क्या पढ़े थे? इंडस रिवर निकलता है तिब्बत के रीजन से और लद्दाख से होते हुए पाकिस्तान, तो Jammu & Kashmir के थोड़ा ऊपर में मीन्स लद्दाख और कश्मीर का बॉर्डर पे मिलता है। जनरली लद्दाख का ही ज़्यादा पोर्शन आता है इसमें, इसीलिए ये इंडस रिवर के ये मिलेगा। और सबसे इम्पोर्टेंट जो है वो मैंने बताया कि दाचीगाम में तो कश्मीर स्टिक मिलता भी है और यहाँ भी मिलता है, लेकिन आप दाचीगाम इसके लिए जनरली याद रखिए, ठीक है। यहाँ भी मिलता है कश्मीरी स्टिक। और इसका स्टेटस देख लीजिए, ये जो स्नो लियोपार्ड है वल्नरेबल। अब थर्ड आते हैं हम लोग, और ये क्या लिखा हुआ, हिमालयन स्नोकॉक। देखिए ये जो मैंने बताया सलीम अली नेशनल पार्क, आप लोगों को दाचीगाम के सामने बताया सलीम अली नेशनल पार्क, चार बताया ना मैंने टोटल, सलीम अली, दाचीगाम, किश्तवाड़ और हेमिस। तो इस सलीम अली नेशनल पार्क जो में ये हिमालयन स्नोकॉक मिलता है, ठीक है। इसका आप लोग स्टेटस देख लीजिए, लिस्ट कंसर्न है, है कि नहीं है। एक और देख लीजिए ये हिमालयन शेरो दिख रहा है, इसका स्टेटस देख लीजिए, नियर थ्रेटेंड है। तो ये दोनों जो है मिलता है। देखिए सिक्किम में एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी मिलता है, मैं आपको पढ़ाऊंगा, उसमें भी ये मिलता है। सिक्किम का national park only one national park है, कंचनजंगा नेशनल पार्क, ये आप लोगों को याद होगा, ठीक है। तो हिमालयन स्नोकॉक और ये जो हिमालयन शेरो है, ये दोनों सलीम अली नेशनल पार्क से एसोसिएटेड है, ठीक है, ये याद हो गया। अगर कश्मीरी स्टेक पूछा जाए, फर्स्ट आप लोग मारिए Dachigam national park, Marsar lake वहीं मिलता है श्रीनगर के पास से, और क्या मिलता है, हिमालयन मोनाल और लियोपार्ड। हेमिस नेशनल पार्क में स्नो लियोपार्ड्स मिलता है। हेमिस नेशनल पार्क सबसे लार्जेस्ट है और सबसे हाई एल्टीट्यूड में है। हेमिस नेशनल पार्क के सामने जो रिवर है उसको आप लोग याद कर लीजिए, Markha river, Markha river, okay. Pin river कहाँ मिलता था? Pin valley national park. Tirthan river कहाँ मिलता है? कमेंट बॉक्स में आप लोग बताइए। चलिए।
नेक्स्ट हम लोग आते हैं, वो आते हैं Haryana में, ठीक है। किश्तवाड़ मैंने बताया, शायद नहीं बताया, तो किश्तवाड़ के बारे में थोड़ा सा मैं बता देता हूँ। किश्तवाड़ नेशनल पार्क, इस किश्तवाड़ नेशनल पार्क के बारे में तीन रिवर आप लोग से याद कर लीजिए, है ना। एक तो रिन्नई रिवर, दूसरा किब्बर नाला, ठीक है, and last one is Marwa river, K K Kishtwar Kibber Nala, ठीक है, किब्बर नाला, रिन्नई किब्बर नाला, ये आप लोग तो वही याद कर लीजिए। किश्तवाड़, रिन्नई किब्बर नाला एक ही साथ है, रिन्नई किब्बर नेरा किब्बर नाला और मारवा, ये सभी किससे एसोसिएटेड है? तो किश्तवाड़ नेशनल पार्क से है। तो Jammu & Kashmir में क्या क्या हमने पढ़ा? हेमिस नेशनल पार्क, बड़ा high altitude, Kishtwar national park, Kibber Nala और रिनई। इसके अलावा दाचीगाम नेशनल पार्क, ठीक है, यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट हमने पढ़ा मरसार लेक और कश्मीरी स्टेक। इसके अलावा हिमालयन मोनाल और लियोपार्ड भी पाया जाता है। और at lastly Salim Ali national park, जिसमें हिमालयन स्नोकॉक और हिमालयन सेरो भी मिलता है। और एक प्रपोज था वो काजीनाग नेशनल पार्क। नेक्स्ट आते हैं हम लोग Haryana, ठीक है। एक आप लोग याद कर लीजिए Haryana से पहले Punjab, मैंने Punjab भी बताया था। इस Punjab में कोई भी नेशनल पार्क नहीं है, ठीक है, ये आप लोग याद रखिएगा। तो Punjab ऑप्शन किस कोई भी नेशनल पार्क का ऑप्शन आएगा Punjab, तो उसको आप लोग एलिमिनेट कर सकते हैं। अब आप लोग आते हैं Haryana में, तो देखिए एक तो आप लोग यहाँ देखिए क्या दिखा, कलेसर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ये नेशनल पार्क भी है यहाँ पे, तो कलेसर नेशनल पार्क, ठीक है, ये जो है हिमा-, Haryana में मिलता है। और इसके अलावा यहाँ देखिए सुल्तानपुर नेशनल पार्क, नॉर्थ में क्या है और साउथ में क्या है, कोई दिक्कत नहीं है। तो इस तरह के क्वेश्चन जनरली नॉर्थ साउथ में आ सकते हैं, क्योंकि देखिए आपको पता चल रहा है कि इसका अरेंजमेंट नॉर्थ और साउथ का पूछा जा सकता है। तो Haryana में दो नेशनल पार्क, कलेसर नेशनल पार्क और सुल्तानपुर नेशनल पार्क, ये दो नेशनल पार्क मिलेंगे। ये कलेसर नेशनल पार्क में आपका एलिफेंट्स मिल जाएंगे, लियोपार्ड्स मिल जाएंगे, कुछ ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। जो इंपॉर्टेंट्स है वो इससे जो एसोसिएटेड बर्ड्स है वो इंपॉर्टेंट है, ठीक है। एक बर्ड्स देखिए, क्योंकि इस जो कलेसर जो है नेशनल पार्क है ना, कलेसर नेशनल पार्क, इससे एसोसिएटेड जो बर्ड्स है उसको आप लोग जरूर याद रखिए, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है ये बर्ड्स, चार बर्ड्स स्पेशली। एक तो ग्रेट वाइट पेलिकन, देखिए इसको दिख रहा है, ठीक है, इसका कंजर्वेशन स्टेटस लिस्ट कंसर्न। इसको देखिए ग्रेटर फ्लेमिंगो, देखिए कितना सुंदर दिख रहा है, ठीक है, इसका status least concern. Third one ruff, देखिए ये है और ये भी है, ये मेल है ये फीमेल है, ठीक है, इसका भी status least concern. And at lastly, at lastly Siberian crane, इसको तो आप लोग याद ही रखिए क्योंकि इसका स्टेटस देखिए क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, ठीक है। तो अगर एग्जाम में आए साइबेरियन क्रेन कहाँ मिलता है, आप लोग आंसर कर दीजिएगा कलेसर नेशनल पार्क जो कि Haryana में मिलता है, ठीक है। इसके अलावा फ्लेमिंगो, ग्रेटर फ्लेमिंगो, रफ और ग्रेटर ग्रेट वाइट पेलिकन, इस चीज़ को आप लोग याद रखिए, ठीक है। और दो नेशनल पार्क हमने पढ़ा, एक तो कलेसर नेशनल पार्क जो नॉर्थ में देखे और उससे नीचे जो है साउथ में वो क्या था, सुल्तानपुर नेशनल पार्क। Haryana में क्या सुल्तान है, सुल्तान कैसा है, काला, काले सुल्तान मिलेंगे, Kalesar national park, Sultanpur national park. Next देखिए क्या है, Rajasthan. Rajasthan में आप लोग कुछ नेशनल पार्क में दिखा रहा हूँ आप लोग को, आप लोग देखिए। फर्स्ट नेशनल पार्क देखिए, ये सरिस्का नेशनल पार्क है यहाँ पे, ठीक है। सरिस्का टाइगर रिजर्व देखा, टाइगर रिजर्व भी है ये, हम लोग देखेंगे आगे के वीडियोज में, टाइगर रिजर्व का वीडियो जब मैं आप लोगों के लिए अपलोड करूँगा तब। दूसरा देखिए क्योलादेव नेशनल पार्क, तीसरा रणथंभौर नेशनल पार्क, ये तो बहुत आप लोगों ने सुना होगा, ठीक है। चौथा देखिए मुकुंदरा हिल्स, ठीक है। और ये जो मुकुंदरा हिल्स या मुकुंदरा नेशनल पार्क है, एक्चुअली मैंने टाइगर रिजर्व में लगा दिया, इसको दर्रा नेशनल पार्क भी बोलते हैं। तो चार हमने क्या क्या पढ़ा, सरिस्का, क्योलादेव, रणथंभौर और Mukundra. North to south arrangement हुआ, नॉर्थ से लेकर साउथ का अरेंजमेंट। और इसके अलावा और एक नेशनल पार्क आप लोग याद रख लीजिए जो फिफ्थ है वो है डिजर्ट नेशनल पार्क। एक्चुअली इसका क्या प्रॉब्लम हो गया मैं बता रहा हूँ, जो गूगल मैप से जो स्क्रीनशॉट लिया जाता है वो एक तो जूमिंग में ही सभी आते हैं, ठीक है। तो जितना जूम मैंने करके एक साथ आया उतना मैंने लिया है, इसमें ये डिजर्ट नेशनल पार्क नहीं आया, आप लोग इसे याद कर लीजिए। डिजर्ट तो आप लोग याद रहेगा, डिजर्ट कहाँ पे है, डेजर्ट Rajasthan में है, तो डेजर्ट नेशनल पार्क, ठीक है। इसके अलावा सरिस्का, केवलादेव, रणथंभौर तो आप लोग बहुत बार सुने होंगे, और मुकुंदरा, ठीक है, नेशनल पार्क। मुकुंदरा को हम लोग दर्रा नेशनल पार्क भी कहते हैं, और टाइगर रिजर्व भी आपको दिख ही रहा है, तो टाइगर रिजर्व से हम लोग देखेंगे ही क्या क्या है, ठीक है। रणथंभौर भी आता है। फिर आगे देख देखिए ये क्या दिखा, ग्रेटर स्पॉटेड ईगल, ठीक है, ये कहाँ मिल रहा है, सरिस्का, ठीक है, सरिस्का नेशनल पार्क में आपको ये मिलेगा, ठीक है। इसके अलावा आपको मैंने लिया है कि नहीं लिया, एक सेकेंड, ये हाँ, ये सारस क्रेन, ये भी आपको सरिस्का नेशनल पार्क में मिलेगा। इसका कंजर्वेशन स्टेटस देख लीजिए, वल्नरेबल है, ठीक है। तो सारस क्रेन और ये आप लोग, ये दोनों देखिए बर्ड है, ठीक है। तो सरिस्का नेशनल पार्क से जनरली बर्ड आपको पढ़ना है, इसलिए याद रख लीजिए, जो एगल है और जो आपका सारस क्रेन है, ये दोनों मिलता है, ये देख लीजिए। और इसके अलावा इस सरिस्का को तो आप लोग पढ़े, मैंने आपको एक नज़र में बताया है कि बंगाल टाइगर मतलब टाइगर रिजर्व है ही है, ठीक है। एक जंगल केट, इसको आप लोग देख लीजिए, लिस्ट कंसर्न है, ये भी सरिस्का नेशनल पार्क में मिलता है। तो दो बर्ड्स प्लस एक जंगल केट, बिल्ली है, देख रहे हैं, इतना आपने देख लिया। एक आप लोग याद रखिए रणथंभौर नेशनल पार्क में क्या क्या मिलता है, मैं दिखा रहा हूँ, क्या मैंने लिया, एक सेकेंड, नहीं लिया, ठीक है। रणथंभौर नेशनल पार्क में बंगाल टाइगर मिलता है, ठीक है, आपको पता है नियर थ्रेटन आ गया, ठीक है। तो बंगाल टाइगर आपका E N sorry critic endangered में आता है, नियर थ्रेटन तो बहुत सामने आ गया, ये इंडेंजर्ड में आ रहा है बंगाल टाइगर, ठीक है। इसके अलावा एक तो आप लोग याद रख लीजिए कि जो प्रोजेक्ट टाइगर है वो 1973 में यहीं से शुरू किया गया था, ठीक है। और बाकी तो नॉर्मल्स मिलते हैं यहाँ पे, आपको बियर मिल जाएगा, सांबर, लियोपार्ड, तो वो इम्पोर्टेंट है, नीलगाय भी मिलता है, वो सब इम्पोर्टेंट नहीं है तो, लेकिन इतना आप लोग जरूर याद कर लीजिए, ठीक है। ये सारस क्रेन, जंगल केट और साथ ही साथ ये ग्रेटर स्पॉटेड एगल। और क्या क्या मिलेगा Rajasthan में आप लोग, Sariska national park, Keoladeo national park, Ranthambore national park और मुकुंदरा नेशनल पार्क, और साथ ही साथ डिजर्ट नेशनल पार्क। इतना आप लोगों ने देख लिया। अब मैं आपको बताना चाह रहा हूँ एमपी, ये आज का लास्ट है, ठीक है। तो थोड़ा सा मैं जूम कर रहा हूँ, क्या आपको दिख रहा है यहाँ संजय नेशनल पार्क? तो ये संजय नेशनल पार्क एमपी में मिलता है। सबसे ज़्यादा नेशनल पार्क हमको लग रहा है टोटल 10 के करीब नेशनल पार्क से जो एमपी में है, तो सबसे ज़्यादा जो है वो यहीं पे पढ़ना है आप लोगों को। इस चीज़ को आप लोग देख लीजिए। और बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क जो है वो हमारे एमपी में आते हैं, Madhya Pradesh में। तो पहला आप लोगों को दिखा, वो क्या दिखा, संजय नेशनल पार्क, ठीक है। सेकंड देखिए आप लोग, एक तो पन्ना दिखा आपको, ठीक है, आप लोगों को dinosaur national park, Kanha tiger reserve या कान्हा नेशनल पार्क, चार आपको दिखा, एक सतपुड़ा दिख गया, पांच तो यहीं दिख गया, और दिखा रहा हूँ एक बांधवगढ़ नेशनल पार्क। देखिए अलग अलग जूमिंग में अलग अलग आ रहा है, इसीलिए मैं अलग अलग जूम करके लिया हूँ, ठीक है। पांच दिखा, एक वन Bihar नेशनल पार्क, छः, एक ओमकारेश्वर नेशनल पार्क सात, एक देख रहा, दिखा रहा हूँ मैं, ठीक है। कुछ और छूटा, सतपुड़ा मैंने बताया, कान्हा बता दिया, तो क्या क्या बताया देख रहा हूँ, एक एक करके हम लोग लिख रहे हैं, एक सेकेंड। चलिए, एक माधव नेशनल पार्क आता है, ठीक है, M A D Madhav national park. दूसरा है Panna national park. Third one is Sanjay national. ये जो संजय नेशनल पार्क है ये छत्तीसगढ़ का बॉर्डर से भी मिलता है, और छत्तीसगढ़ में भी आप पढ़िएगा तो संजय नेशनल पार्क आपको मिलेगा, ठीक है। जब दोनों डिवाइड हुआ तो आप लोग समझ सकते हैं। एक है Mandla, Mandla fossil, Fosila national, Kanha national park, Bandhavgarh पढ़ा है आप लोग, Bandhavgarh national park, Satpura national park, Van Vihar national park, Omkareshwar national park, एक है डायनासोर नेशनल पार्क, और लास्ट वन आप लोग याद कर लीजिए वो है पेंच नेशनल पार्क। ये एमपी प्लस महाराष्ट्र ये दोनों का बॉर्डर में मिलता है आपको, तो दोनों में आप लोग इसको पढ़िएगा, ठीक है। तो दस है, एक माधव नेशनल पार्क, एक पन्ना तो आप लोग को याद होगा, एक आप लोग को सतपुड़ा, क्योंकि सतपुड़ा के हम लोग पढ़े थे ना, विंध्याचल और सतपुड़ा, और उसके बीच से नर्मदा रिवर निकलती है, तो सतपुड़ा नेशनल पार्क वहीं आता है। एक पेंच आप लोग को इम्पोर्टेंट है, ठीक है। कान्हा, दसों इंपॉर्टेंट है, लेकिन मैं आप लोग को याद करो, कान्हा आप लोग को याद हो सकता है, वन विहार आसानी से याद हो जाएगा, ओमकारेश्वर, डायनासोर नेशनल पार्क, ठीक है, कुछ डायनासोर्स के कुछ मिले थे यहाँ पे, इसीलिए रखा गया। Fossils, Fosila national park, Sanjay मैंने बताया ही, छत्तीसगढ़ के साथ बॉर्डर शेयर करता है। ये सभी चीज़ें यहाँ पे हैं, ठीक है, आप लोग देख लिए इसको। देखिए यहाँ पे मांडव, माधव नेशनल पार्क, ठीक है, मैंने सबसे ऊपर बताया Madhav national park, Panna national park, देखा, संजय भी दिख गया आपको, ये मंडला शायद मैंने लिया है कि नहीं लिया स्क्रीनशॉट, आपको कान्हा दिख जाएगा, आपको सतपुड़ा दिख जाएगा, डायनासोर दिख जाएगा, ठीक है, बांधवगढ़ भी दिख गया, ओमकारेश्वर दिख जाएगा, ये कान्हा किसली नेशनल पार्क है, ठीक है, माधव, वन विहार, ओमकारेश्वर नेशनल पार्क, इस तरह से आप लोग एक एक करके सब याद कर लीजिए, ठीक है। तो इसके दस आप लोग, दस का दस नेशनल पार्क आप लोग इसको याद कर लीजिएगा, ठीक है। और इससे रिलेटेड जो स्पीसीज है।
क्या क्या मिलते हैं ये हम अगले वीडियो में देखेंगे, क्योंकि मैंने इसका फ़ोटो भी नहीं रख रखा हुआ मैंने इसमें, इस वीडियो में। लेकिन इतना तो आप लोग समझ गए। इसके आगे के जितने भी स्टेट्स हैं उन सभी के नेशनल पार्क, जैसे छत्तीसगढ़, उड़ीसा, महाराष्ट्र, केरल, तेलंगाना, तमिलनाडु, तमिलनाडु, तेलंगाना, कर्नाटक, इन सभी का हम लोग एक एक करके अगले वीडियोज़ में देखेंगे, ठीक है। लेकिन अभी तक के लिए आप लोग ये दस जो है इसको आप लोग देख लीजिए। Madhav national park, Panna, Sanjay, Mandla, Kanha, Bandhavgarh, Satpura, Van Vihar, Omkareshwar, dinosaur और पेंच नेशनल पार्क। ये टोटल दस मैंने एमपी में बताया। इसको आप लोग एकदम याद कर लीजिए, ठीक है। और कुछ नहीं है इसके अलावा, बाकी तो आप लोगों को याद ही होगा। कुछ क्वेश्चंस मैं आप लोगों को पूछ लेना चाह रहा हूँ, अगर आप लोग कुछ बता पाइएगा तो, ठीक है। कोशिश कीजिए आप लोग बताने का। लास्ट में जो जो हमने पढ़ा है, एक क्वेश्चन आप लोग पूछ रहा हूँ, बंगाल या बंगाल फ्लोरिकन हमने पढ़ा था, ठीक है। एक तो नॉर्थ ईस्ट का जो हमने पढ़ा था प्लस इस लेक्चर्स में, इन दोनों को हम लोग मिला के पूछ रहा हूँ मैं आप लोगों को। बंगाल फ्लोरिकन ये कहाँ कहाँ मिलता है स्पेसीज? मानस नेशनल पार्क और जलढापरा नेशनल पार्क। ये कहाँ मिलता है मानस? असम में मिलेगा, और ये जलढापरा वेस्ट बंगाल में मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन मैं पूछ रहा हूँ हम लोग को, बताइए रेड पांडा, ये रेड पांडा कहाँ कहाँ मिलेगा? अरुणाचल प्रदेश में मावलिंग में हमने पढ़ा था रेड पांडा, क्या नाम दफा में था? नहीं था। सेकंड नोकरेक पढ़ा था ना, नोकरेक कहाँ पे पढ़ा था हमने? मेघालय में। इससे एसोसिएटेड रिवर क्या था? सिमसंग रिवर था कि नहीं? अब बताइए थर्ड और एक जगह है, वो है Neora valley national park, West Bengal. ये तीन जगह हमने पढ़ लिया। हमने और क्या फ्लावर पढ़ा? फ्लावर वैली आज हमने पढ़ा ना, याद है आप लोग को? बताइए कहाँ हमने पढ़ा? टोटल छः उस स्टेट्स में हमने पढ़े थे Uttarakhand में। चलिए अब मैं नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रहा हूँ, एक बताइए एशियन, एशियन वाइल्ड डॉग ये कहाँ मिलता है? सिक्किम के कंचनजंगा नेशनल पार्क में। एशियन एलिफेंट ये कहाँ मिलेगा?
आज ही हमने एक पढ़ा राजा जी नेशनल पार्क कहाँ पे पढ़ा? Uttarakhand में। Second Nokrek national park Meghalaya में। नोकरेक में और क्या देखें? रेड पांडा भी मिलता है और एशियन एलिफेंट भी मिलेगा। एक बताइए, साइबेरियन क्रेन, साइबेरियन क्रेन ये कहाँ मिलेगा? Haryana में मिलता है। बताइए Haryana के किस नेशनल पार्क में आप लोगों को साइबेरियन क्रेन मिलेगा? याद है? एक ही नेशनल, दो नेशनल पार्क हमने Haryana में पढ़ा था, एक कलेश्वर, कलेसर नेशनल पार्क और सुल्तानपुर। तो इस सुल, सॉरी, इस कलेसर नेशनल पार्क में हमने पढ़ा था साइबेरियन क्रेन। और क्या पढ़ा था? ग्रेटर फ्लेमिंगो, रफ और पेलिकॉन, ग्रेट वाइट पेलिकॉन पढ़ा था। फ्लाइंग स्क्वायरल ये कहाँ मिलता है? Namdapha national park. Himalayan brown bear, Himalayan brown bear कहाँ पढ़ा हमने? Great Himalayan national park Himachal Pradesh में पढ़ा था। कौन रिवर एसोसिएटेड था? तीर्थन रिवर। कश्मीरी स्टेग कहाँ पढ़ा हमने? कश्मीरी स्टेग बताइए। दाचीगाम नेशनल पार्क कहाँ पे? Jammu & Kashmir में। क्या पढ़ा था? क्रिटिकली सी आर के रेंज में आता है। ठीक है, तो अभी इतना, अभी के लिए इतना ही। उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। तब तक के लिए धन्यवाद। पढ़ते रहिए और पढ़ते रहिए। practice एंड revision, यही है सक्सेस का की। practice कीजिए, revision कीजिए, read, practice, revision, practice, revision. Okay, तब तक के लिए धन्यवाद।